आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारी छठी की कक्षाओं के लिए सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट, जो कि हमारे अतीत यानी कि हिस्ट्री से है। कार्यपत्रक का नंबर है 22 और आज की तारीख है 14 दिसंबर। हाँ, आज भी हम वही चैप्टर करने जा रहे हैं जो हम पिछली बार कर रहे थे, अध्याय 7, नए प्रश्न नए विचार, जिसमें अब तक हम महात्मा बुद्ध और साथ में महावीर जैन की बात कर चुके हैं। तो आगे बढ़ते हैं और आज हम बात करेंगे विशेषकर संघ पर। अब बात उठती है कि ये संघ क्या है, तो चलिए जान लेते हैं। संघ एक ऐसा संगठन था जहां ज्ञान प्राप्ति के लिए घर का त्याग यानी कि घर को छोड़ने वाले लोग एक साथ रह सकें और ध्यान का अभ्यास कर सकें। ध्यान का अभ्यास करने का मतलब है ज्ञान प्राप्ति के लिए वह जो प्रयत्न कर रहे हैं उसमें ध्यान लगा सकें। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के बनाए गए नियम, इसका मतलब अगर वो एक साथ रह रहे हैं तो वहाँ रहने के नियम भी हैं। तो संघ में रहने के नियम एक ग्रंथ जिसका नाम है विनय पिटक, उसके अंदर आज हमें संग्रहित मिलते हैं। विनय पिटक से हमें बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं। उसमें विशेष है संघ में रहने वाली स्त्रियों और पुरुषों दोनों के लिए व्यवस्था अलग-अलग की गई थी, क्योंकि हम जानते हैं कि संघ में स्त्रियां और पुरुष दोनों ने प्रवेश किया, या ये कहें कि ज्ञान मार्ग पर या ज्ञान प्राप्ति के मार्ग पर दोनों अग्रसर हुए। स्त्रियां भी अग्रसर हुई और पुरुष भी अग्रसर हुए। यहाँ पर लिखा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं, प्रारंभ में महात्मा बुद्ध ने केवल पुरुषों को ही ज्ञान प्राप्ति के लिए घर छोड़ने और संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी, लेकिन बाद में उनके शिष्य, जो उनके प्रिय शिष्य थे आनंद, उनके कहने पर उन्होंने स्त्रियों को भी संघ में प्रवेश की अनुमति दे दी थी। तो चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। संघ में प्रवेश लेने वाले स्त्री और पुरुष दोनों ही सादा जीवन जीते थे। सबसे पहले तो यहाँ एक चित्र दिया गया है और आप देख सकते हैं कितनी, कितने बड़े स्तर पर आकर लोगों ने यानी कि स्त्रियों और पुरुषों ने भाग लिया। किसमें भाग लिया? ज्ञान प्राप्ति की राह पर या संघ में प्रवेश में। तो चलिए शुरू करते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं। स्त्री और पुरुष दोनों ही सादा जीवन जीते थे, एक बात हुई। दूसरी विशेष बात, वह अधिकांश यानी कि अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय ध्यान करने में बिताते थे। और वहीं पर जो तीसरी खास बात है वो ये है कि ये लोग भिक्षा मांगते थे। भिक्षा मांगने का मतलब आप जानते ही हैं, भीख मांगना या मांग कर खाना। कहने का मतलब इन्हें कुछ भी इकट्ठा करने की अनुमति नहीं थी। कल के लिए कुछ भी संग्रहित नहीं किया जाता था। रोज मांगना, जो मिल जाए उससे जीवन यापन करते हुए अपना पूरा ध्यान ज्ञान प्राप्ति के लिए लगाना। इसके बाद अगली खास बात है, बैठक हुआ करती थी। आपस में बैठक होने का क्या मतलब है? मतलब ये कि ज्ञान चर्चा हुआ करती थी। और इन लोगों को भिक्खु और भिक्खुणी कहा जाता था, यानी पुरुष को भिक्खु कहा जाता था। भिक्षा शब्द से ही भिक्खु और भिक्खुणी शब्द बना है। तो चलिए और कुछ बातें जान लेते हैं। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। संघ में प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता-पिता से अनुमति लेनी होती थी और दासों को अपने स्वामी से, यानी कि मालिक से। और राजा के यहाँ जो लोग काम करते थे उनको अनुमति लेनी होती थी राजा से, और कर्जदारों को अपने देनदारों से अनुमति लेनी होती थी, और एक स्त्री को अपने पति से संघ में प्रवेश लेने के लिए अनुमति लेनी होती थी। मतलब देखिए, संघ में प्रवेश लेकर कोई भी अपनी जिम्मेदारियों को पीछे छोड़कर अगर आना चाहता है तो वह जिनके प्रति जिम्मेदार है, जिनके प्रति उसके कर्तव्य हैं, उत्तरदायित्व हैं, उन्हें उनसे अनुमति लेनी पड़ती थी। तो चलिए अब देखते हैं आज हमने क्या सीखा, आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। संघ किन लोगों के लिए बनाया गया था? तो भाई संघ बनाया गया था उन लोगों के लिए जिन्हें ज्ञान प्राप्त करना था और अपने घर का उन्होंने त्याग कर दिया। घर को त्याग करने के बाद वो लोग एक साथ रहते थे इन्हीं संघों में। अब है दूसरा प्रश्न, संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम किस ग्रंथ में मिलते हैं? तो बौद्ध भिक्षुओं की अगर हम बात कर रहे हैं तो ग्रंथ का नाम है विनय पिटक। विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। अब हम अगर यहीं पर तीसरे प्रश्न की बात करें तो संघ में प्रवेश लेने वाले व्यक्ति कैसा जीवन जीते थे? वह बहुत ही सादा जीवन जीते थे, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। मैं उम्मीद करती हूँ इस वर्कशीट से आपको आपका।
गृह कार्य करने में मदद मिली होगी। अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan आपके लिए इसी तरह वीडियोस लाता रहे, आपको आपका चैप्टर आसानी से समझ में आ जाए, प्रश्न उत्तर आसानी से हो सकें, तो ज़रूरी है कि आपका चैनल चलता रहे और उसके लिए ज़रूरी है चैनल्स पर लाइक, शेयर, व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स बढ़ते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और हो सके तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।
साथ में शेयर भी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, क्लिक कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो जाएगा और वहाँ लिखा होगा सब्सक्राइब्ड। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।